ದೆಹಲಿಯ ನೋಯ್ಡಾದಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಟ್ವಿನ್ ಟವರ್ಸ್ ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಗಂಟೆಗಳಲ್ಲಿ ಧ್ವಂಸ ಆಗಲಿದೆ, ನೆಲಸಮ ಆಗಲಿದೆ. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಾಚರಣೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಿರುವಂತಹ ವಿಜ್ಞಾನಿಯೊಬ್ಬರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರನ್ನ ಮಾತಾಡ್ಸೋಣ ಮತ್ತೆ ಅವ್ರ ಪರಿಚಯನ ಕೂಡ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ಸರ್, ಪಹಲೆ ಬತಾಯಿ ಆಪ್ಕಾ ನಾಮ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಅವ್ರ ಡೆಸಿಗ್ನೇಷನ್ ಕ್ಯಾ ಹೈ?
मैं doctor D P Kanungo, chief scientist, central building research institute, जो ministry of science and technology के अंडर आता है। तो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट में ये दिया गया कि ये जो सारे काम में जो एक्सपर्ट नॉलेज यूज होगा या जो, जो रिसर्च नॉलेज यूज होगा वो सीबीआरआई के, अ, साइंटिस्ट करेंगे। तो उसमें मैं उस टीम को लीड कर रहा हूँ। हमारा यहाँ पे सात साइंटिस्ट अलग-अलग एरिया के जो एक्सपर्ट हैं वो इन्वॉल्व हैं। इसमें स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स हैं, इसमें जियोटेक्निकल इंजीनियर्स हैं, इसमें जियो साइंटिस्ट हैं, इसमें ब्लास्ट एक्सपर्ट्स हैं, इसमें वाइब्रेशन एक्सपर्ट है, इसमें एक्सप्लोसिव्स एक्सपर्ट हैं, इसमें डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सपर्ट हैं। तो हम एक टीम बना के सात साइंटिस्ट का और हमारे डायरेक्टर साहब के दिशा निर्देश में हम लोग काम किए हैं और दिन रात काम किए हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है सेफ डिमोलिशन, तो हम लोगों का यही प्रयास है कि हर तरह से सेफ हो।
क्या क्या प्लानिंग कर चुका है सर अभी तक, अब क्या क्या प्लानिंग चल रहा है?
इसमें देखिए, जो डिमोलिशन हो रहा है बिल्डिंग का, उस बिल्डिंग में जैसे एक्सप्लोसिव्स लग रहे हैं, किस तरह का लगना है, कितने लगना है, कहाँ पे लगना है, किस लेवल का किस ये पे लगना है और पूरा प्रोसेस में फायरिंग सीक्वेंस कैसे होगा, इम्प्लोजन कैसे होगा, वो सारा बारीकी से साइंटिफिक तरीके से हम जांच किए हैं और उसके बाद उसको ओके किए हैं। उसके बाद जो उससे हवा में कंपन पैदा होगा या ज़मीन में कंपन पैदा होगा, जो, आ, ये उसके वजह से उसको कैसे कम किया जाएगा, उसके लिए प्रोटेक्शन मेजर्स लिए गए हैं। उसके बाद जो वाइब्रेशन कम होके या जो भी वाइब्रेशन पैदा होगा ज़मीन में, वो चारों तरफ जो, जो स्ट्रक्चर्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, रेसिडेंसेस हैं, उसके ऊपर क्या असर आएगा वो एनालिसिस किए हैं। और जो सराउंडिंग्स में बिल्डिंग्स खड़ी हैं, इसमें अगर कोई कमी है उसको स्ट्रेंथनिंग किया गया है। स्ट्रेंथनिंग करने के बाद हमारा टीम उनको गाइड किया है किसी तरह का स्ट्-, किस तरह का ट्र-, स्ट्रेंथन करना है, कहाँ करना है, कौन सा एलिमेंट स्ट्रक्चरल एलिमेंट करना है, और उसको पच्चीस तारीख छब्बीस तारीख तक उसको, अ, कम पूरा कर दिया गया है।
थोड़ा बताइए, मतलब कैसा डेमोलिशन होगा और कहाँ का स्फोटक लगा है, कितने प्रमाण का लगा हुआ है?
अ, देखिए, जो, अ, विस्फोटक है वो सैंतीस सौ के जी लगा है लगभग, अ, और वो जो है नौ हज़ार चार सौ प-, साठ या चार सौ चालीस करीब करीब, अ, होल ड्रिल किए गए हैं कॉलम्स और शियर वाल्स में, और उस होल में एक्सप्लोसिव्स लगाए गए हैं अलग-अलग मात्रा में, अलग-अलग फ्लोर में।
हाँ, कैसे लगा चुका है वो?
इसमें आप एक टावर है 32 स्टोरीज का, एक टावर है 29 स्टोरीज का, एक 103 मीटर हाइट है, एक, एक 97 मीटर हाइट है। तो इसमें जो है टोटल अट्ठारह फ्लोर जो होगा उसमें एक्सप्लोसिव्स लगे हैं। उसमें 11 फ्लोर हम प्राइमरी ब्लास्टिंग, जिसमें पूरा सारे एलिमेंट्स को तोड़ दिए जाएंगे, और सात जो है सेकेंडरी ब्लास्ट फ्लोर्स हैं जो हमारा ऑपोजिट डायरेक्शन में, जहां सब ये बिल्डिंग है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में पुल करने के लिए सात सेकेंडरी फ्लोर में ब्लास्टिंग किया जाएगा। और इसका पूरा एक पैटर्न है कि कहाँ ज़्यादा एक्सप्लोसिव्स लगाना है, कहाँ, ये पूरा साइंटिफिक तरीके से किया गया है। और एक मंजिल पे एक स्टोरी पे कैसे कनेक्शन होना है फायरिंग सीक्वेंस का, फ्लोर टू फ्लोर ऊपर कैसे कनेक्शन होना है, और ये एक विथ डिले सीक्वेंस कुछ कुछ समय के गैप में फायरिंग होना है और एक्सप्लोसिव्स फटेंगे, विस्फोटक ये विस्फोट होंगे। तो इसीलिए जो सैंतीस सौ के जी विस्फोटक है वो एक साथ नहीं फटेगी, इसलिए ये this is not a explosion, it is implosion कि stage wise sequence wise it will it will explode. और दूसरा, एक्सप्लोजन से जिस चीज़ का एक्सप्लोजन हो रहा है वो बहुत दूर तक जाके गिरता है। इसमें ये कोशिश किया गया है कि उसको वहीं पे बांध के रखा रख दिया जाए और वहीं गिरा दिया जाए, ताकि सराउंडिंग में एक टुकड़ा भी ना गिरे। इसलिए हम जहाँ जहाँ एक्सप्लोसिव्स लग रहे हैं वहाँ पे दस लेयर का एक एक प्रोटेक्शन दिए हैं। पांच लेयर स्टील वायर में इसका, पांच लेयर ये जो काला और सफ़ेद कपड़ा देख रहे हैं उसको बोलते हैं जियो टेक्सटाइल फैब्रिक। हम दस लेयर का प्रोटेक्शन दिए हैं, तो एक भी वो एक तो जो हवा में कंपन होगा उसको कम करेगा, बाहर धूल नहीं आएगी, बाहर कोई भी डेब्रिस का कंक्रीट का टुकड़ा भी नहीं आएगी, तो वो अंदर चूरा होके अंदर ही गिर जाएगी।
ये किस नीचे से नीचे डायरेक्शन से गिरेगा कि क्या ऊपर डायरेक्शन से गिरेगा?
सबसे पहले नीचे से शुरू होगा और जिस तरफ को बिल्डिंग गिराना है उससे शुरू होगा और वो ऊपर के तरफ,
हाँ, ये राइट साइड से गिरते कि लेफ्ट साइड से, कैसे वो, मतलब किस डायरेक्शन से?
नहीं ये बोला ना साउथ वेस्ट डायरेक्शन में गिरेगा। हमारा बिल्डिंग जो है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, उससे अपोजिट डायरेक्शन में हमको गिराना है, इसलिए साउथ वेस्ट डायरेक्शन में ये डिजाइन किया गया है कि इसका पुल जो होगा उसको साउथ वेस्ट के तरफ खींच के फिर गिराना है।
ओके, ये कंट्रोल रूम सेटअप कैसे कर लिया सर, कैसे कितने टाइम में हो सकता है ये?
कंट्रोल रूम कंट्रोल रूम जो है वो नोएडा अथॉरिटी के ऑफिस में सेट हुआ है कि आज से सेटअप हो गया है, वो तीस तारीख तक काम करेगी। जो जो प्रॉब्लम पब्लिक का या कोऑर्डिनेशन में हेल्प करेगी वो कंट्रोल रूम। दूसरा इसका जो सीक्वेंस है, सौ डेढ़ सौ मीटर पे फायरिंग बटन रहेगा और कनेक्शन बिल्डिंग में जाएगी और वहाँ से एक टीम फायरिंग प्रोसेस करेगा, वो पहले एक राउंड लेगा, चेक करेगा कि अंदर फाइनल चेक कि कोई जानवर या जैसे डॉग हुआ या कैट हुआ कोई रह तो नहीं गया। वो फाइनल चेक करके आने के बाद जब पुलिस डिपार्टमेंट से ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा कि इस एरिया में कोई लोग नहीं हैं, सब इवैक्यूएट कर दिए गए हैं और now it is safe to ये, तो उस टाइम रखा गया है ढाई बजे का, दो बज के तीस मिनट पे बटन दबा दिया जाएगा।
कित, कितना टाइम लेता है सर वो?
ये नौ सेकंड लगेगा ये पूरा इम्प्लोजन को। उसके बाद आपका जो मलबा है वो गिरने के लिए दो तीन सेकंड लगेंगे। तो पूरा प्रोसेस जो है ग्यारह बारह सेकंड का है, नौ सेकंड में ये डिमोलिश हो जाएगा। उसके बाद मलबा गिरेंगे वो दो तीन सेकंड में। उसके बाद वो जो टीम फायरिंग बटन दबाएगा वो अंदर जाके फिर जायजा लेगा। उसके बाद हमारा एक कंट्रोल रूम बना है जहाँ पे हम सब एक्सपर्ट्स बैठेंगे और डिग्निटरीज बैठेंगे। वो है 500 मीटर दूरी पे, उसको व्यू पॉइंट बोला जा रहा है। तो ये जो फायरिंग टीम होगा वो डिमोलिशन के बाद जब ज़मीनी जायजा एक ले लेगा, वो हमारा कंट्रोल रूम एक्सपर्ट टीम को इन्फॉर्म करेगा। उसके बाद वहाँ से एक्सपर्ट टीम गाड़ी से आएगी और वो एक राउंड लगाएंगे पैदल पूरा आ, अंदर का जहाँ डिमोलिशन हुआ है और जो साइड में बिल्डिंग्स हैं, टावर्स हैं, वहाँ पे जायजा लेंगे। जायजा लेने के बाद जब वो green signal control main control room को दे देगा, तब मेन कंट्रोल रूम आ, लोगों को इन्फॉर्म करेगा आप अब वापस आ सकते हैं।
सर अभी ये बिल्डिंग के आसपास में दस पंद्रह साल के पुराने अपार्टमेंट्स हैं, तो ये दोनों बिल्डिंग एक साथ गिरेगा कि एक एक गिरेगा कि क्या गाइडलाइंस जो दे चुका है?
ये एक साथ गिरेगी क्योंकि दो बार दो बिल्डिंग अलग अलग गिराने से दो बार साउंड होगा, दो बार वाइब्रेशन होगा, लंबा टाइम लगेगा।
हम्म हम्म
तो वो सबको हम साइंटिफिक तरीके से वो करके उसको एक बार में दोनों बिल्डिंग जाएगी और पूरा प्रोसेस नौ सेकंड का।
जो आजू बाजू अपार्टमेंट हैं जो उसके सेफ्टी के लिए क्या measure?
उनके सेफ्टी के लिए बहुत सारे कुछ किया गया है, स्ट्रक्चरल ऑडिट किया गया है, स्ट्रक्चरल एनालिसिस किया गया है। उसके बाद उसमें कहाँ कहाँ कमी है, कौन सा स्ट्रक्चरल एलिमेंट में कमी है, वो आइडेंटिफाई किए गए हैं, उसको स्ट्रेंथन कर दिया गया है। ये सारे प्रक्रिया पूरे हो चुके हैं। और दूसरा जो ज़मीन पे वाइब्रेशन होगा कितना उसको कम किया जा सकता है, इसीलिए जहाँ पे डिमोलिशन होगा उसके बेसमेंट में उसके चारों तरफ हम इम्पैक्ट कुशन्स दिए हैं। उसके ऊपर जहाँ और ज़रूरी है वहाँ पे हम पुराने जो है व्हीकल टायर्स लगाए हैं ताकि वो इम्पैक्ट कम हो के वाइब्रेशन बहुत कम ग्राउंड में ट्रांसफ़र हो। तो ये सारे प्रक्रिया जो है साइंटिफिक तरीके से किए गए हैं।
सर फाइनली आफ्टर डेमोलिशन ये डस्ट भी ज़्यादा हो जाता है, उस कंट्रोल करने के लिए क्या है?
डस्ट को कंट्रोल करने के लिए नोएडा अथॉरिटी ने पूरा गाइडलाइन बना दी है और इंस्ट्रक्शन ऑर्डर पास कर दी है कि जितने सारे स्मोक गन्स हैं वो आज डिप्लॉय हो जाएंगे, कल दो बजे से ऑपरेट करना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ढाई बजे हमारा इम्प्लोजन है और दो बजे हम यहाँ का आसपास के एयर को मॉइस्ट रखना है ताकि जितना धूल उड़ेगी वो तुरंत कोशिश किया जाएगा नीचे बैठ जाए। और वाटर स्प्रिंकलर्स, स्वीपर्स, वाइपर्स, ये सारे इंतजाम किए हैं कि आसपास के जो, जो इवैक्यूएटेड जोन है, जो रोड्स हैं, उसको पानी से धुल के साफ़ कर दिया जाए लोग बाग अपने अपार्टमेंट से वापस आने से पहले। तो ये सारे इंतजाम कर चुके हैं और डायरेक्शंस दे दिया जा चुका है।
Thank you so much sir, thank you.
Thank you.
ಇದಿಷ್ಟು ಆ, ಹಿರಿಯ ವಿಜ್ಞಾನಿಯೊಬ್ಬರು ಹೇಗೆ ಬಿಲ್ಡಿಂಗನ್ನು ಬೀಳಿಸಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನವನ್ನು ಬಳಸಲಾಗ್ತಾ ಇದೆ, ಮತ್ತು ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಬೀಳಿಸಿದ ಮೇಲೆ ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿ ಸೇಫ್ಟಿ ಮೆಜರ್ಮೆಂಟನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಲಾಗಿದೆ, ಮತ್ತು ಡಸ್ಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಏನೆಲ್ಲ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನವನ್ನು ಬಳಸಲಾಗ್ತಿದೆ ಅನ್ನುವಂಥದ್ದನ್ನು ವಿವರಿಸಿದರು. ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಪರ್ಸನ್ ಜಿತೇಂದ್ರ ಕುಮಾರ್ ಜೊತೆ ಶಬ್ಬೀರ್ ನಿಡಗುಂದಿ, public TV, ನವದೆಹಲಿ.